हेलो दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है, मेरा नाम है Prince Tiwari और मैं 2019 बैच से एक्साइज INSPECTOR हूँ भोपाल जोन में और अभी ट्रेनिंग चल रही है। लेकिन मैंने देखा कि रिज़ल्ट आ गया है तो थोड़ा रिज़ल्ट पर बात करते हैं और किन लोगों का सिलेक्शन हुआ या फिर किसका नहीं हुआ या फिर क्या दिक्कतें आई और किसी के अगर ज़्यादा मार्क्स थे उसका नाम लिस्ट में नहीं है, उससे रिलेटेड बात करने के लिए हम हाजिर हुए हैं। तो देखिए, मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने कट ऑफ का प्रेडिक्शन किया था अनरिजर्व का, वो था नॉर्मलाइज्ड 115 नंबर। तो ऐसा मुझे लग रहा था कि नॉर्मलाइज 115 नंबर के पास जाएगी और जो टफ शिफ्ट में है अगर उनके थोड़ा कम मार्क्स भी हैं तो वो पास हो जाएँगे। तो ऐसा रहता है कि मतलब जिन लोगों का भी सिलेक्शन लगता है कि हो जाएगा वो लोग तो तैयारी करते हैं, जिन लोगों को लगता है कि मेरा सिलेक्शन नहीं होगा तो मैंने ये भी बोला था कि आप लोग मेंस की तैयारी करते रहो, नहीं होगा तो फिर अगली बार देना। और इस बार क्वालिफाइंग था तो मैंने एक बात ये बोली थी कि 3 से 4 लाख के बीच में इस बार क्वालिफाई करवाएँगे, तो वो एग्जैक्टली वही हुआ, 3 से 4 लाख बोला था, फिर बोला कि 3 लाख मिनिमम तो ज़रूर ही पास कराएँगे, तो वो वैसा ही हुआ। क्योंकि फेयर कंपटीशन रखने के लिए कम से कम एक सीट पर 10 लोगों को तो रखना ज़रूरी रहता है। 37,000 अगर वैकेंसी ऑफिशियली डिक्लेयर हो गई हैं तो फिर कम से कम 10 लोग एक सीट पर ज़रूर हों कंटेंडर। और देखा जाए उस हिसाब से जो अभी तक का सीजीएल का रिकॉर्ड रहा है, रिकॉर्ड तोड़ वैकेंसी हैं, बहुत सारे लोग के पास ऑप्शन है कि वो एक ग्रैब कर लें सीट, क्योंकि सीट आपको एक लेनी है, आपसे इससे क्या लेना देना है। और अभी तक क्या था, 8000 वैकेंसी आती थी, थोड़ा कम रहती थी, 4600 ग्रेड पे भी वैकेंसी अच्छी हैं। और हाँ, ये चीज़ अलग है कि 2400 ग्रेड पे वाली जो सी एच एस एल की वैकेंसी थी उनको ऐड कर दिया गया है और उसमें मतलब सी जी एल में तो थोड़ा वैकेंसी ज़्यादा लग रही है, बट क्या करना है आपको, अगर 2400 ग्रेड पे मिल जाती है अगर घर के पास में है तो वो भी अच्छी सैलरी उसमें रहती है। और टैक्स असिस्टेंट में प्रमोशन भी इनकम टैक्स में थोड़ा ठीक है, बट अभी ख़राब होने वाले हैं या फिर क्या है, लेकिन अभी का सिनेरियो जो है वो अच्छा है, तो आप टैक्स असिस्टेंट भी ले सकते हो। और पोस्टल असिस्टेंट भी वैकेंसी जोड़ दी गई हैं, उससे वैकेंसी ज़रूर हो गई है, मतलब एक बार आप एग्ज़ाम दोगे तो आपके पास मतलब आपके सिलेक्शन की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है। तो मैंने ये बताया था कि 3 से 4 लाख के बाद बीच में होंगे, तो 3,60,000 लोग पास किए गए हैं, अच्छा है। 10 लोगों पर एक वैकेंसी है और आराम से अगर 10 लोग आपके आसपास हैं, आप देखिए 10 लोगों में अगर आप अगर एक्सेल कर पा रहे हो तो आपका सिलेक्शन होगा। 1000 लोग अगर टेस्ट देते हैं तो उसमें अगर टॉप 100 में हो तो आपका सिलेक्शन तो हो ही जाएगा। अभी प्रीलिम्स में हुआ है, अगर आपके पास अभी 20 दिन और हैं तो अगर आप मेहनत करोगे तो आपका सिलेक्शन यहाँ भी हो जाएगा। अब बात करते हैं कि आप लोगों से कि कट ऑफ के बारे में अदर कैटेगरीज का। तो देखिए, हम लोग जैसे 2-3 सीजीएल दिए हैं उसमें कट ऑफ देखे हैं, तो अपना क्या है कि जैसे यूआर कैटेगरी में है तो हम अपना यूआर पर ही ध्यान देते हैं। तो अदर कैटेगरी का उतना ज़्यादा एग्जैक्टली बता पाना आसान नहीं होता है, फिर भी कोशिश करते हैं। और मैं जनरली अवॉइड करता हूँ कि अदर कैटेगरीज की कट ऑफ पर बात करने से, क्योंकि वो जनरली गलत ही होती हैं और इस बार भी उतना सही नहीं है जितना कि यूआर का सही हो गया है। तो जिन लोगों का सिलेक्शन हो गया है उन लोगों को बधाई, और 20 दिन आप लोगों को अच्छे से यूटिलाइज़ करना। ये नहीं है कि अब सिलेक्शन हो गया प्रीलिम्स में उसी की खुशी मनाते मनाते मतलब ये टाइम काट दें, क्योंकि 20 दिन सबसे ज़्यादा क्रूशियल होने वाला है। यहाँ से आपकी रैंक डिसाइड होगी, आप कहाँ तक जाओगे ये डिसाइड होगा। और जिन लोगों का सिलेक्शन नहीं हुआ है उनके लिए हम यही कर सकते हैं कि उनको क्या कमियाँ रहीं उनको ढूंढ के उस पर बात करके वो सारी चीज़ें रिजॉल्व करने की कोशिश करेंगे जो वो इस बार नहीं कर पाए। वो कोशिश करें कि वो अगली बार ज़रूर सिलेक्शन ले लें, क्योंकि 2023 में भी अच्छी वैकेंसी आएंगी, उसके बाद में सिलेक्शन ले पाना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। इसलिए आप लोग अगर इस बार जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है वो कम से कम अब बिल्कुल जुट जाइए सही ढंग से। जो भी आपको दिक्कत होती है आप कमेंट करिए, हम उसकी रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। और ये सोचिए कि अब 2023 में नहीं हुआ तो फिर आपका सिलेक्शन फिर उसके आगे हो सकता ना हो पाए, ये सोच के करोगे तो आपका हो जाएगा, क्योंकि 22-23 में वैकेंसी ज़्यादा आएंगी तो उसके आगे फिर वैकेंसी आने की संभावना कम हो जाएगी। अगर आपने सब्सक्राइब ना किया हो तो कर लो, क्योंकि मुझे भी मोटिवेशन मिलेगा। देखिए मैं अभी बस खेल रहा था, उसके बाद में दौड़ता दौड़ता आया, फिर हमने सोचा कि वीडियो बनाते हैं। तो धन्यवाद आप अगर वीडियो यहाँ तक देख रहे तो।